जै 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 हनुमा जै सिदारां तुम सावीर भक्त नहीं दो जा इस दिन करें आपके पोजा मंगल मूरत मंगल कर दो भक्तों के सब संकट हर दो जै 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 हनुमा जै सिदारां जै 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 हनुमा जै सिदारां आनन में कुंडल छविछाए लाल लंगोटा परम सुहाए मस्तक चंदन लगा निराला कल सोहे मणियों के माला जै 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 हनुमा जै सिदारां एक हात में गदावी राजे पांधे सदाजे नियू साजे चीशम कुट थर कंगन सोहे रूप अला की कमन पामो हे जै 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 हनुमा जै सिदारां जै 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 हनुमा जै सिदारां लंका निसे चरने कर निवासा यहां कहां सजन कर बासा मन महुतरक कर एक पिलागा तेही समय बिभीशन जागा बड़े आस्चर की बात है रहुवन्सी स्री राम प्रभू के धनुस्वान चन्र आदी अंकित यह निवास किसका है तुलसी के पौधों को देखकर लगता है जैसे यहां कोई साधू पुरुष निवास करता हूँ परन्तु यह लंका तो निशाचरों की नगरी है दुराचारी रावल के होते हुए कोई साधू पुरुष यहां कैसे निवास कर सकता है कहीं यह कोई माया तो नहीं यही स्रिवाब राम राम तेही सुम्रन की ना हिर्दय हरस कपी सजन चीना यही सन हठ कर हूँ पहिचानी साधू ते हो यह नकार ज्वानी यह स्री राम यह स्री राम राम यह निश्चा ही कोई सत्पुरुष है क्योंकि स्री राम का नाम लेने वाला कोई सजन ही हो सकता है इनसे तो मैं हट करके परचय करूँगा क्योंकि साधू पुरुषों की संगती से कभी हानी नहीं गुती बेप्रे रूप धरी बचन सुनाए सुनत भीविशन उठे ताहां आए करी प्रणाम पूछी को सलाई बेप्रे कहा होने जे कथा गोजाई की तुम हरिदासन मह कोई मोरे हे दय प्रीत अति होई की तुम राम दीन अनुरागी आयह मोह करन बड़ भागी हे ब्राम्मन देवता आप कौन है राक्षसों के इस नगरी में आप कैसे आए किर्पा करके अपने वारे में विस्तार से बताएं क्या आप प्रभू श्री राम के भक्तों में से कोई एक है या फिर आप स्वयम प्रभू श्री राम ही है जो ब्राम्मन के वेश में मुझे करतार्थ करने आये है हे विप्रबर रावन के अनुज विभीशन को अपना परिचय दीजिए क्योंकि ना जाने क्यों आपको देखकर मेरे हिरदय में आपके प्रती अत्यंत प्रेम उमड रहा है तब हनुमंत कही सब राम कथा निज नाम सोनत जुगल तन पुलक मन मगन सो मेरे गुन ग्राम हे ताथ ब्रधिशन मैं प्रभूश्री राम चंदर जी का दूथ पवन पुत्र हनमान हूँ सुनहु पवन सोते रहन हमारी जिम दसनने महो जीव बिचारी ताथ कब हुम ही जान अना था करे हैं ही क्रपा भान कुल ना था हे पुजिस्रेष्ठ हनमान ना जाने किन जन्मों के पुन्यों के कारण मुझे आज आपके दर्शन का सौभाग प्राप्थ हुआ रावण की इस नगरी में राच्छसों के बीच मैं उसी प्रकार निवास करता हूँ जैसे दातों के बीच जीव रहती है तामस तन कछू साधन नाही पीत नपद सरोज मन माही अब मुहिभा भरोस हनुमन्ता दिन हरी ग्रपा में लही नही संता हे हनुमन्त क्या कभी प्रभु श्री राम इस अनात पर किर्पा करेंगे क्योंकि मेरा शरीर तामसी एवं ज्यान कर्म और उपासना से रहत है पूजा पाठ का कोई साधन बनता नहीं और नाही मैं प्रभु श्री राम के चरण कमलों में प्रेम करने के योगी हूँ जो रघुबीर अनो ग्रह कीनहा तो तुम मोही दरस हट दीनहा सुनहो भिवी सन प्रभु के रीती करही सदा सेबक पर प्रेती परंतु हे हनमन आपके दर्शन के पश्चाद मुझे ये विश्वास हो गया है कि प्रभु श्री राम की मुझ अधम पर भी किर्पा है नहीं तो प्रभु की किर्पा के बिना आप जैसे संत के दर्शन दुरलब थे ये तो प्रभु श्री राम की रीती है कि वे अपने सेवकों पर सदा ही प्रेम निच्छावर करते हों। एक अधम से अधम बानर कुल का हूँ। जिनका प्रातायकाल नाम लेना भी अशूब माना जाता है। चुिरेश और लनाम उन्यार करते दोरीशावर करते हैं। मोहु पर रघो बीर अकीन ही क्रपा सुमरे गुन भरे बिलो चने नीर जानत हू अस स्वामी विसारी ते रहे पे काहे ना हो ही दुखारी यही बिधी काहत राम गुन ग्रामा पावा अने रिवाच वेश्रामा एसे नीच अधम कुलका होने के बाद भी प्रभू स्री राम ने इस सेवक पर कृपा की है हे बिधी स्री राम प्रभू का तो सुभाव ही है भक्तों पर सदा दया कर रहे हैं वो तो किरपा निधान है परन्तु जान बूच कर भी जो जीव ऐसे दीन दयाल रवनात जी को भुला कर माया के विशों में लिप्त रहते हुए अपने आपको नस्ट कर लेता है वही जीव जन्म जन्मानतर तक कस्टों को भोगता रहता है और यही संसार में दोखों का मूल का रहे है हे भक्त शिरोमणी आप सत्त कह रहे हैं परन्तु मेरा दुर्भाग्यतों देखी कि मैं ऐसे ही महाग्यानी रावन का अनुज हूँ जो सब कुछ जानते हुए भी दिन रात बिशरों में लित रहता है और इसी कुगुधी के कारण उसने माता सीता का अपहरन किया है जब मैंने उससे माता सीता को नुक्त करने का निवेदन किया तो उसने उसे अस्वी कार कर दिया जब मुझसे माता सीता की पीड़ा नहीं देखी गई तो मैंने अपनी पुत्री कला को माता सीता को सांतु ना देने हेतु भेजा परन्तु जब रावन को यह ग्यात हुआ तो उसने मेरी बेटी कला को भी अशोग बाटका में जाने से रोक दिया हे हनुमन्त मैं रावन के इस कुक्रत से अत्यधिक लज्जित और चिंतित हूँ हे ताथ रावन के पाप कर्मों के कारण आप चिंतित मत होईए जीव अपने कर्मों के लिए स्वय मुत्रदाई होता है हे हनुमन्त आपके इस गूरू पदेश से मेरी भक्ती स्थिर्थ और चित्त शान्त हुआ तब हनुमन्त कहा सुन ब्राता देखी जहां हूँ जान की माता हे ताथ मैं माता जान की के जड़्शन करना चाहता हूँ माता जान की अपने पती ब्रत धर्म की रक्षा करते हूँ अशोग वाठका में एक ब्रक्ष के नीचे प्रभू की प्रतिक्षा में बैठी है भायनक और क्रूर राग्षिसिया उन्हें दिन रात डराया करती है हनुमन्त हे भक्तराज बिभीशन मुझे बहाँ पहुचने का मार्ग बताए ताकि प्रभू का संदेश मा सिता को सुना सको हे हनुमन्त वहां तक पहुचने का मार्ग अत्यन्त गुप्त एवं कठिन है संपूर अशोग वाट का रावड के राग्षिसों से घिरी हुई है परन्तु मैं आपको एक ऐसी युक्ति बताता हूँ जिससे आप रावड के राग्षिसों से बचकर सरलता से माता सीता से मिल सकेंगे जो गोती भीवी सेन सकल सुनाई चले वो पवन सोते बेदा कराई धन है आप और धन है आपकी भक्ति अब सुरद होने वाला है मुझे शिक्र चलने की आग्या देजिए ताकि रात्री की अंधिरे में अशोक बाट का जाकर माता के दर्शन कर सको अवश्य हनमन्त प्रभू श्री राम आपकी रक्षा करें जै श्री राम जै जै श्री राम करी सोई रूप गया वो पुनिता हवा बने अशोक सीता रहे जैवा देखी मन नहीं महों की ने प्रणामा बैठे हैं बीत जात निस जामा करस्त तनसीस जटा एक बेनी जपते हैं दैद घोपती गुन स्रेनी निजपद नयन दिये मन कमल राम पद दीन परम दुखी भापवन सुत देख जान की दीन तरुपल्ल वो महों रहा लोकाई कर ये बिचार करों का भाई तेही आवो सरे रावन तहां आवा संगे नारी बहो की ये बनावा पहु बिधे खल सीतन ही समझावा सामदान भाय भेद देखावा कहराउन सुन सुमुखी सयानी मन दो दरी आदी सबरानी कितने आश्चारे का विश्व कितने लोक में नर लाग का अंधर दे कोई ऐसी कन्या नहीं जो महा परतापी रावन के एश्वरे को ठुगा सके जो तरलोक विजई रावन की पत्नी बनना नहीं चाहती हो परन्तु तुम तुम सद्यो मुझे देखते ही अपना मुख मौल लेती हो हरदेश्वरी तुम्हारा ये सुंदर शरीर वेहर्थ के शोक में सूपता जा रहा है तुम्हारे ये कोमल चरण कर्सुभी को छूने के योगे नहीं थे परन्तु उस क्रूर हरदे के मनुष्णे तुम्हें वन की कठोर भूमी पर भटकाया है तुम्हारी शुभा तो संसार के सबसे शक्तिशाली पुरुष्ट के अंताहपूर की रानी बनने में है तुए अनुचरी करण प्रन मोरा एक बार दिलोक ममोरा त्रन धर ओट का हत बैदेही सुमरी अबध पत परम सनेही ए्तर लोक संद्री देखो मैं उस तपस्वी से अधिकशक्तिशाली ही हूँ अधिक प्रतापी हूँ अधिक अश्वर अश्वाइशाली है ये सोने की लंका ये तरोक का राज है ये सारा यैश्वर है तुम्हारी एक दिश्टी पर मैं निचावर कर दूँगा, मददरी यादी राणियों को तुम्हारी तासी बना दूँगा, संसार की सरुषे सुन्द्री, अपने चंद्रमुक की शीतल परभा, इस सेवक पर पढ़ने दूगा, मेरी और अपना मुखार बिन कर दूगा, बस अपी तेरी सिर्कृती ना पाकर, मैं निराश ही लोट चाओंगा सुन दस मुख खग्योत प्रकासा, कब हूंगी नलनी करई बेकासा असमन सा मुझे काहत जाने की, हल सुध नहीं करो वीरबाने की सठ सुने हर आने मोही, अधम निलज लाज नहीं तो ही अरे निलज, फुलस रिशी के कुल को कलंकित करने वाले कामी, अपना मुझ बन कर तेरे सर पर काल मंडरा रहा है, तू स्वयम को महाशक्तिशाली और वीर समझता है तू वीर होता, तो मेरे अपरण का कुरकत्य यू छलपुरवक नहीं करता तू तो निलज चोर और कप्टी है, तू मुझे अपने राज वेवाव सुख और एश्वरे का प्रलोबन दे रहा है सची आरे नारियां तो अपने शील की वेदी पर अपने जीवन का उत्सर्ग कर देती है मैंने तो अपने पिता, मित्लना नरेश एवं ससुराल में अवद महराज के संपुर्ण वेभाव से समुरुद्द शाली राज्य के महलों में ऐसे सुख देखे हैं, जिनके सामने तेरे ये वेभाव, तुछ मात रहे किन्तु अपने प्रियतम के संप, वन में पैदल चलने, सादा भोजन, फल, कंद, मूल, खाने में, जो आनन की प्राप्ति होती है वो तो स्वर्ख के जीवन में भी नहीं होती तु अपने आपको महाशक्ति शालिय और ज्यानी समझता है तुझे ये ग्यात नहीं, कि जुगनों के प्रकाश में कमलीन का विकास नहीं होता वो तो सूर्य के और निहार कर खिलती है अरे दुष्ट सूर्य के प्रकाश के सामने कहीं जुगनु का प्रकाश ठहरता है क्या तुझे रगवीर के बाणों की खबर ने जिनके बाणों के प्रकाश में तुम वैसे ही विलीन हो जाओगे जैसे सूरे दे होते ही गोर अमवस्या विलीन हो जाती प्रतापी रग्मईश के सूरे के समख श्टिम्टि माने वाले जुगमी यहां से चला जा आप उही सुने खद्योत समग रामही भानों समान पर उस बचन सुने काढ़ अस बोला अतिख से आन सीता ते मम क्रते अप माना कट हो तो सेरे कठने क्रपाना ना ही तस बद मान मम बानी सुमख होत नत जीवन हानी शाम सरोज दाम सम सुन्दर प्रभु भुज कर कर सम दसकंदर सीते सहन करने की भी सिमा होती है मैं तुम से ब्रेम किया पैक शाकत आहूं और तुम बारंबार उस तबस्वी के लिए मेरा अपमान करती हो मैं चाहता तो उसी पंच बटी में उस सबस्वी का बद कर देता अरंतु मैंने चल से तुम्हारा अपरहन किया क्योंकि मैं चाहता था कि वो दिन रार तुम्हारे अपमान की प्रीड़ा में चले क्योंकि आज भी मेरी बेहन सूर्प नखा उसके द्वारा नाख काटे जाने के कारण अपरहन के अपमान की प्रीड़ा में चल रही है सारा राक्षस कुल जल रहा है परंतु मेरा तुम से कोई बेर नहीं वैसे भी सुन्दर इस्त्रियों का संबान करना हम राक्षसों का सवधर्म है परंतु तुम लगातार विश्विजई लंकेश का अपमान कर रही हो तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम मेरी इक्षा का आदर सहीत पालन करो परना मैं इस कठोच अन्रहास में तुम्हारे शरीर के टुक्रे टुक्रे कर दूँगा हे दश्क्रीव तो फिर मेरा भी प्रंट सुन लो मेरे गले में मेरे रगुनात के बुजाओं के मालाई पड़ेंगे या तो फिर तुम्हारी ये तलवार सो भोज कंठे की तव असी घोरा सुन सठ अस प्रवान पन मोरा चंद्रहास अरो मम परितापम रगो पति भी रहे अनल संजातम सीतल निसित बहसी बरधारा कह सीता हर मम दुख भारा से किसी पापी कुपातर को शकतियां प्रदान करने का मुक्ति दिला दू ताकि भगवान शंकर को भी पता चले कि किसी पापी कुपात्र को शक्तिया प्रदान करने का प्रिणाम क्या होता है। अच्छी बात है, तुले, सीते। भे प्रभू, मैं क्या करूँ, आपने केवल मा सीता का पता लगाने की आग्या दिया है। अगर मैं दुस्ट रावन को मार कर, मा का दुख समाप्त करता हूँ, तो आपकी आग्या का ओलंगन होता है। अगर मैं यह सब देखता ही रहूँ, तो यह दुस्ट माता का बद कर देगा। मैं क्या करूँ। सुनत बचने पुने मारन धावा, मैतन आ कह नीत बुझावा। कह से सकले निस चरने बुलाई, सीतह बहो विधेत्रास हो जाई। मास दिवस महूं कहाना माना, तो में मारवे काढ़े क्रपाना। सिदे! हे ना, ऐसा अधर्म मत कीचिए। आप जैसे महान योद्धा, तीनों लोकों के विजेता, और शक्ति मान राजा का एक निसहाय अबला नारी पर शेस्त्र उठाना शोभा नहीं देता। स्वामी, आप समस्त वेदों के ग्याता है, नीती निपुर्ण है, ग्यान वान है, और ये आप भी जानते कि नीती में भी इस्त्री हत्या को अधर्म ही माना गया है। स्वामी, यदि आवेश में आकर इसने आप से कुछ अपशब्द भी कह दिये हैं, तो आप इसे शमा कर दीजे, क्योंकि इसी में आपका गौरव है। और वैसे भी, अभी ये इस्त्री असाहाय है, और उस रीती से भी आपको उसको इतना कठोड़ दंडे नहीं देना चाहिए। ठीके महाराने मंदोदरी, तुम्हारे कहने से मैं आज इसका बद नहीं करता, परंटु मैं इसे मात्र एक मास का समय देता हूँ, यदि इसने एक मास में मेरा कहा नहीं माना, तो मैं इस चंद्रहास से इसका शीष काट कर बद करूँगा। हे प्रभू, आपकी माया अप्रम पार है। रावण मासीता को जिस मंदोदरी की सौत बनाना चाहता था। आज उसी मंदोदरी से मासीता की रक्षा का उपाय कराकर, आपने इस तरह मेरी दुवदा दूर की, आपकी आग्या का पालंग भी हो गया। हे प्रभू, आप जिसको बचाना चाहते हैं, उसे हर देश और हर प्रस्तिती में बचा लेते हैं। आपकी लिला अप्रम पार है। जी महराज, तुम लोग साम दाम भैद निती और दन जिस बरकार बने, सीता को वश में लाने की जैश्चा करो, उसे भैबीत करो, इतना भैबीत करो, वो हमारी बात मानने पर विवश हो जाए। जैसी आग्या महराज। भवने गयव दसकंधर, यहाँ पिसाचने ब्रंद, उसीत ही त्रास दिखा वही, धरही रूप बहुमंद। अरे, उस तपस्वी के लिए कब तक बैठ के रोती रहोगी। तुम्हारी भलाई इसी में है, कि तु हमारे महराज लंकेश की रानी बन जा। संसार के सारे सुख वैभो, तुम्हारी सेवा के लिए तक पर है। तुम हमारे महराज रावन की बात मान लो, अन्यथा तुम जिवित नहीं रहोगी। समुद्र के इस पार तुझे बचाने कोई नहीं आ सकता, मैं तुझे खा जाओंगी। ये लंका की रानी बनने योगी नहीं है, इसे काट कूट कर आपस में बाट कर खा लो। तुम लोग मुझे मार डालो, लेकिन मैं तुम लोग की एक बात नहीं सुनूगी। मेरे पती परमेश्वर ही मेरे लिए फूज नहीं है। उनका अनुराग सदा मेरे साथ रहेगा। तुम लोग मुझे काट डालो, चाहे जला डालो। लेकिन रावन क्या, रावन की परचाई तक मुझे छू नहीं सकती। तुम लोग मुझे मारना चाहते हों। एक कृपा करो। मुझे जल से जल मार डालो। स्वामी से विरय का दुख अब और सहन नहीं होता मुझसे। त्रजटा नाम राख्छ सी एका, राम चरन रतीन पुन बिवेका। सब नह बोले सुना यस सपना, सी तहें से यी कर खोहते अपना। सपने बानर लंका जारी, जा तो धान सेना सब मारी। तुम लोग इस विचारी को क्यों सता रहे हो। अरे मूर्खो, ये तुम लोग क्या कर रहे हो। क्या हुआ त्री जटा माता, हम तो महरा जरावन की आज्या का पालन कर रहे थे। अरे पुत्रियों, मैंने कल रात को एक भयानक और डरावना सपना देखा है। इतना डरावना कि बताते हुए भी डर लग रहा है। मेरा मन अत्यंत विचलित हो रहा है। और उसके स्मरन मात्र से मेरा रोम रोम काप रहा है। ऐसा कौन सा सपना आपने देखा है माता। मैंने देखा एक वानर समुत्र लांकर लंका पर पहुचके है। और पूरी लंका को जला डाला है। रावन की सारी सेनाओं की शक्ति छड़ भिड कर दी है। खर आरूढ नगने दस सीसा मुंडित सिर खंडित भोजवीसा। यही विध सोद अच्छे ने दिस जाई। लंका मन हुबी वीसन पाई। नगर फिरी रघु बीर दोहाई। तब प्रभु सीता बोले पठाई। और राम और लक्ष्मन श्वेत वस्त्रधारन किये। सीता के साथ आकाश मार्क से जा रहे। और लंकेश फिर मुडा कर तेल में नहाए। गधे पर सवार होकर दक्षिन दिशा यानि यम्पुरी की ओर जा रहा है। उसकी बीसो भुजाय कटी हुई है। लंका का राजा मानोश्री राम चंद्रजी ने विभीशन को बना दिया है। पूरे नगर में श्री राम चंद्रजी की जैजेकार हो रही है पुत्री ओ जैजेकार। और मेरा अनुपव कहता है कि प्रात्रकाल का सपना अवर्श साच होता है। यह सपना में कहां हूं पुकारी हो यह सत गए दिन चारी तासु बजन सुनी ते सब डरी जनक सोता के चरनन परी। मुझे टर लग रहा है। मुझे लगता है कि यह सपना कुछी दिनों में सच होने वाला है। कल्प ना करो कि लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद है। जब श्री राम चंद्र जी सीचा से तुम सब का हाल पूछेंगे तब तुम्हारी क्या दोर्दशा होगी। लेकिन इसमें हमारा कोई दोश नहीं। हम तो अपने महराज की आग्या का पालन कर रहे थे। तुम सब का कल्यान इसी में है पुत्री कि तुम इनकी सेवा करो। इनसे एक शमा मांग लो। हम एक शमा कर दो देवी, हम तो अपने महराज की आग्या का पालन कर रहे थे, हम एक शमा कर दो देवी, मुझे किसी पर क्रोध नहीं आता मा, अब तुम सब जाओ, इन्हें सताना छोड़ दो हे अंतरयामी, धन है आप, इस राक्षसों की नगरी में, बिभेशन जैसे संत दुआरा, मा सीता के दिव दर्शन कराकर, आपने अपने सेवक पर बड़ी करपा की, तथा तरजटा को स्वपन देकर, आपने मेरे आने की सूचना माधा को दिला दी, और तरजटा के मुखारव में बास है, धन्य है प्रभु आप, और आपकी प्रभुता। तरजटा सन बोली कर जोरी, मात विपत संगिन ते मोरी, तजों देह कर बेग उपाई, तो सहो विरहो अब नहीं सहे जाई आने काठ रच चिता बनाई, मात अनल पुन देही लगाई बेटी, इन पर क्रोध मत करना। जो मेरी इस असहाय सिथी में मेरा सहारा है, इस लंका में आपके अत्रिक्त मेरा और कोई हितेशी नहीं है। मैं आज आपसे एक अंतिम प्राठना कना चाहती हूँ मा, क्या बात है पुत्री, है मता, इस दुराचारे रावण के शूल समान शब्दों को अब सुनने का मुझ मुसामत नहीं। पेटी, पेटी चिंता मत कर, शीग्री ही तेरे सारे दुखों का निवारन हो जाएगा, और तु इस बंधन से मुक्त होकर अपने प्रभू के दर्शन कर सकेगी पुत्री, मेरा कहां ऐसा भाग, जो प्राठनात के दर्शन कर सकूँ, आप जल्द ही ऐसा कोई उपाई की जि जिससे मैं अपने शरीर का त्याग कर सकूँ, कुछ लकडिया लाकर, मेरे लिए चिता बना दें, और उसमें आग लगा दें, मैं आप जीवित नहीं रहना चाहती, मा, हे माता, अगर मेरे प्रती आपका प्रेम सत्य है, तो मेरे इतनी सी सहता कर दीजिए सात करही मम प्रीत सयानी, सोने को स्रवने सूले समवानी, सोनत बचन पद गह सम जायस, प्रभु प्रताप बल सोजस सोनायस निसनाया नले मिले सुन सो कुमारी, आसे कह सो निज भवने सिधारी ये विदे कुमारी, मेरी ऐसी परिक्षा मतलो, इस समय में मैं अगनी और लकडि कहां से ले कराऊगी इस वाटिका से मैं चाहे तो कुछ लकडिया इकठी गर भी लूँ, लेकिन इस रात्री की वेला में अगनी कहां से लाओगी आरे नारी हो, आरे नारी इस तरह अपने धैरे नहीं खोया करती इश्वर पर भरोसा रखो, इस चिता में जलकर केवर तुम्हारी शरीर को शांती मिलेगी लेकिन तुम्हारी आत्मा वो तो हमेशा प्रभू के व्योग में भटकती रहेगी इससे सची शांती नहीं मिलती, सची शांती के लिए भॉले नात की प्रार्थना करो क्योंकि वो दुखों को नहीं, दुखों के कारणों का नश्ट करती है और भॉले नात की क्रिपा से शायद तुम्हारे प्रभू स्री राम स्वयम यहां आ जाए कैसे आएंगे माता उन्हें कौन बताएगा कि मैं कहा हूँ इतना निश्चित है कि अगर उन्हें पता होता कि मैं लंका में हूँ तो वो लंका की इट से इट बजा देते उनके प्राक्रम के सामने तीनों लोकों में कोई नहीं है मुझे ऐसा कोई उपाय दिखाई नहीं देता कि मैं उन्हें इतनी सी सूचना दे सकूँ कि उनकी वैदे ही उनके श्रीचरों से दूर राक्षसों के लंका में बिलख रही जैसे निराशाओं के आंधियों के बीच आश्रा का एक दीप टिम्टिमा रहा जो कभी भी बुझ सकता है मा ना अपने आशा के दीपक को बुझने मत्य पुत्री हिश्वर पर भरोसा रख भोले नाथ का कोई भरोसा नहीं नजाने कब किसी भीक्षण वो तुम्हारी जीवन की धारा को निराशा से आशा की और मोड देंगे उन पर विश्वास रखो और कौन जाने अब तक उन्हें पता लग क्या हो और कोई, कोई स्री राम का संदेशा लेकर आही रहा हो ऐसे सुख़ सपनों से आसु तु नहीं थमते न माँ आसु को बह जाने थे पुत्री लेकिन विश्वास रख सपने सच होते हैं होते हैं सपने सच आज ये राक्षसिया डर कर चली गई है अब तू चेहन से सोने मैं प्राथ्यकाल आवश्या आओगी सोने पुत्री कह सीता बिधिभा प्रतिकूला मिला ही न पावक मिटा ही न सूला देखियत प्रगट गगन अंगारा अवनी नयावत एक उतारा पावक मैं ससी स्रवत न आगी मन हु मोहे जानी हत भावी अब मैं क्या कर अब तो विधाता भी मेरे विप्रित हो गए ए आकाश तो अपने विशाल थाल में अगिनत तारा गड़ों के जलती हुई दीप मालाई सजाए बैठा है क्या एक चिंगारी पिछवी पर नहीं फेक सकता वो सहानू भूती के प्रतिक चद्र में तो प्रेमियों के सयोग सुख में शीतलता और विच्छों के समय आग उगलने लगता है मुझे आत्मदाह करने के लिए अगली दे दे सो नहीं बिनाय मम बिटत यसो का सत्य नाम कर हर मम सो का नूतन के से लए अनल समाना देही अगिने जने करही निदाना देखी परम बिरहा कुल सीता सोचने का पेह कलप समभीता मेरे इस बंदिग्रह के साथ ही आशो प्रिक्ष अपने आशों से मैंने तेरे इस भूमी को सीचा है तेरे इन नए-नए कोमल पत्तों में मुझे अगली दिखाई देती है इस शरीर को राख करने के लिए मुझे अगली दे दो और मेरा शोखर अपने नाम को सत्य कर दीजी आज मेरी बात कोई नहीं सुनता कोई भी नहीं ए माता आपका ये कस्ट अब उससे सह नहीं होता कपी करेह दय बिचार दीन मोद्र का डार तब जन अशोक यंगार दीन हरस उठकर गह वो तब देखी मोद्र का मनोहर राम नाम अंकित अथी सुंदर चकिति चितव मुद्री पहचानी हरस विसाद हिर्दय अकुलानी ये तो मेरे प्रभुष्री राम की मुद्रिका है परण तो ये यहां कैसे आई जीत को सकई अजयर घुराई माया ते असरची नहीं जाई सीता मन विचार करनाना मधुर बचन बोले वो हनुमाना राम चंडर गुन बर ने लागा सुन तह सीता कर दुख भागा कहीं किसी राक्षस ने तो नहीं नहीं प्रभु को कौन जीत सकता है वो तो अजय है कहीं ये माया तो नहीं लेकिन माया से ऐसी अंगुठी नहीं बनाई जा सकता फिर यहां कोई है हे माता आप सत्त कह रहीं है ये अंगुठी माया रचित नहीं है लागी सुने स्रवन मन लाई आदे होते सब कथा सुनाई स्त्रवनाम्रत जेही कथा सोहाई कहीं सुप्रगट होती किन भाई तब हनुमंत निकट चली गय वो घिर बेठी मन विसमय भय वो हे माता आप सत्त कह रहीं है ये अंगुठी माया रचित नहीं है स्वयम प्रभु श्रीराम ने अपने हाथों से मुझे दी है उन्हीं करोणा निदान की किर्पा के सहारे मैं अंगुठी लेकर अशोक बाटिका तक आया हूँ हे भाई तुम कौन हूँ जिसने आमरतवचन कहे स्वयम करोणा निदान ने ये अंगुठी तुम्हें दी है तो तुम सामने क्यों नहीं आते हूँ छुपे क्यों हुए हूँ जये श्रीराम राम दूत में मा तो जाने की सत्य सपथ करुणा निदाने की यह मुद्र का मा तो में आनी दीन है राम तुम कह सही दानी नर्बान रही संग कहु कैसे कही कथा भई संगती जैसे हे माता एक बंदर को देखकर इस प्रकार बिस्मित होकर आपका मुझ फिरे लेना उचित है कि तुमाता मैं करुणा निदान स्रीराम की सच्ची सपत लेकर कहता हूँ मैं उन्ही का दूत हूँ मेरा नाम हनुमान है हे माता आप संदेह ना करें यह अंगूठी लेकर मैं ही आया हूँ माता जब बानरों की सेना आपका पता लगाने के लिए प्रयान कर रही थी तो प्रवी श्रीराम ने सुने मुझे अपने निकट बुलाकर यह अंगूठी दी थी तक यह आप इसे देखकर पहचान सके कि मैं ही वास्तम में प्रवी श्रीराम का दूथ हनमान है परन्तों मनुष्य और वानर की मित्रता आश्चर जनक है यह मित्रता कैसे हुई हे माते श्री रावर के बिमान में जाते हुए आपने कुछ आबूसण साड़ी के पल्लू में बांदकर एक परवत पर फेके थे वही आबूसण रिस्रीमुख पर बैठे हुए वानरा सुग्रीव पर सामने जाकर गरे हे माता जब आपको ढूरते हुए परवोश्रीराम रिस्रीमुख पर पर आये तो उनकी भैट वानरा सुग्रीव से हुई जो सुएम बाली के भैसे भैवीत होकर रिस्रीमुख पर निवास कर रहे थे जब वानरा सुग्रीव की और परवोश्रीराम की मित्रता हुई प्रवत्वर रहने कारव प्रवु श्रीराम को बताया तब बाली दौरा प्रतारित सुग्रीव के कस्टों से दुखी होकर प्रवु श्रीराम ने बाली के बद करके सुग्रीव के पुनहे किसकंदा का राजा बनाया और प्रवु श्रीराम ने अपनी मित्रदा का धर्म नभ तब वानरा सुग्रीव ने आपका पता लगाने के लिए वानरों की सेना को भेजा है चारों दुशाओं में बिश्व के समस्त वानर आपकी खौश कर रहे हैं माता ये तो मेरा सभाग है कि सरपर्धम मुझे आपके दर्शन हुए है माता प्रभु शुरी राम दिन रात आपके समाचार की प्रतिक्षा कर रहे हैं कपी के बचन सप्रेम सुने उपजामन बेश्वास जाना मन क्रम बचन यह क्रपा सिंधु करदास हरी जन जान प्रीत अति बाढ़ी सजले नयन पुले कावली गाढ़ी बूढ़त बेरा ही जल दी खनुमाना भाया वो तात मोकं हो जले जाना अब कहो को सले जाऊं बलिहारी अनोजे सहत सुख भवन खरारी हे पुत आज तुम्हारे इन वचनों से मुझे इतनी प्रसनता मिली है कि मैं उसका वर्णन नहीं कर सकती है हे तात तुम विरह सागर में डूबी हुई सीता के लिए जलियान के समान मुझे पूरा विश्वास हो गया है कि तुम प्रभु श्री राम के सच्चे सेवक हो मेरे प्रभु श्री राम अपने अनुच के साथ कुशल से तो है कोमल रिधे और कृपालू फिर इस चरण सेविका के लिए वे इतने निष्ठुर कैसे बन गए क्या उन्हें मेरा स्मरण नहीं कोमल चित कृपाल रगुराई कपी के हे तो धरी ने ठोराई साहज बाने सेवक सुख दायक कब होक सुरती करत रगो नायक कब हुनयन मम सीतल ताता हो यह निरख श्याम म्रदु गाता बचन नया वो नयन भरबारी आहायनाथ होने पटे बिसारी क्या कभी मैं उनके कोमल और साउली छवी के दर्शन कर पाऊंगो हेनार आपने मुझे सरवदा ही भुला दिया देख परम बेरे हाग पुल सीता बोला कपी म्रद बचन भी नीता मात को सले प्रभु अनोज समेता तव दुख दुखी सोक्र पाने केता जन जन नी मान हो जिये उना तुम ते प्रेम राम के दुखना हे माता आप ब्याकुल न हो ये किर्पा के धाम सौंदर की मूर्ती प्रभु श्री राम अनुज लस्पर सहित पूर्टा कुसल से हैं परन्तु हे माता आपकी ब्रह में वो सदे बहुत दुखी रहते हैं मैं भी उनकी विरह में कैसे कश्टों में जी रही हैं रगोपती कर संदेश अब सुन जननी धर धीर आसे कह कापी गद गद भयवो भरे बिलो चैने नीर हे माता मैंने ब्रक्ष पर बैठे बैठे धर्म की शक्ति और अधर्म की दुर्वलता का मर्म देख लिया और यह भी देख लिया कि एक पतिवरता नारी का तेश तीन लोकों के बिजेता घमंडी रावर के तेश को किस परकार निस्तेश कर देता है माता आप इस परकार अपने मन को छोटा करके दुख न कीजिए प्रभु श्रीराम के हिटदय में आपके प्रती आपसे दूना प्रेम है पर तुसे कोई देख नहीं सकता आप धीरे धारन करके प्रभु श्रीराम का सुन्दे सुनिए माता तो कहो रामे बेयोग तु ऐसीता मो कहों सकल भये बिपरीता नव तरो किस लए मन खो क्रसानू काल निसा समनिस ससीभानू खोग लएबे तेने कुंत बन सरिसा बारद तपत तेल जन भरिसा जेहित रहे करत तेई पीरा और अग स्वास समत्र बिध समीरा कह होते कच दुख घट होई काहे कहों यह जान न कोई तत तो प्रेम कर मम अर तोरा जानत प्रिया एक मन मोरा सो मन सदा रहत तो ही पाही जान प्रीत रस इतने हे माही प्रभु संदेस सुनत बैदे ही मगण प्रेम तन सोध नहींते ही आप ध्यर धारन करके प्रभु श्री राम का संदेस सुनिये माता है माता प्रभु श्री राम ने कहा था सीते, तुम्हारे वियोग में, मेरे लिए सभी वस्तु में प्रतिकूल हो गई है व्रक्षों के नैने पत्ते, अगनी के समान, रात्री काल, काल रात्री के समान और चंद्रमा, सूरज के समान तपित लगता है कमल के वन, चुबते हुए भालों की तरह लगते हैं वर्षा, वर्षा ऐसी लगती है, जैसे मेग, खौलता हुआ तेल बरसा रहा हूँ शीतल, मंद, सुघंदित वायू, साब की श्वास के भाती, जहरीली, और गरम लगती है सीते, तुम्हारे साथ, जो वस्तुए मुझे प्रियत ही वही तुमसे विरह में, पीडा देती है मन का दुख कह डालने से, दुख कम हो जाता है परंतु किस से कहूं, तुम्हारे और मेरे प्रेम का रहस से तो केवल मेरा मन ही जानता है, और वो सदा तुम्हारे पास रहता है सीते, बस इतने में ही, मेरे प्रेम का सार समझ लेना सीते, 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 सीते कभी इस चरण सेविका को आपके चरणों के दर्शन होंगे